नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका दोस्त Bhanu भार्गव और आप देख रहे हैं gk with bhanu channel. साथियों, आज के वीडियो में देखेंगे पुरानी पद संरचना स्कूलों की निरस्त हो गई है और नवीन पद संरचना के आधार पर ही अब शिक्षकों का जो अतिशेष है, ट्रांसफ़र है और नियुक्तियां हैं उसी आधार पर होंगी। तो जानते हैं इस वीडियो में साथियों, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और साथ में हाई स्कूल में एक सब्जेक्ट के दो पद भी स्वीकृत हुए हैं, कौन से हाई स्कूल में हो सकते हैं, किस प्रकार से हो सकते हैं ये जानेंगे। और साथ में हाई स्कूलों में जो हैं, जो शिक्षक हैं वह खेल शिक्षक की भी नियुक्ति हो सकती है। तो खेल शिक्षक की नियुक्ति कितने छात्र संख्या पर होगी, सरप्लसों का जो युक्तिकरण होगा वो नेक्स्ट ईयर जो होगा वो किस बेस पर होगा, किस डेट की छात्र संख्या मान्य की जाएगी, तो ये संपूर्ण जानकारी जानेंगे इस वीडियो में। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, लाइक एंड शेयर करना नहीं भूलेगा। चलिए हम डिटेल में जानते हैं। जैसे कि यह पत्र जो जारी हुआ है इसका हमने पार्ट वन और पार्ट टू वीडियो पहले से ही क्रिएट किया है। अन्य जो स्कूल है, एकीकृत विद्यालय है, उनके बारे में हमने पहले ही जानकारी दी है। इस पार्ट थ्री वीडियो में हम देखेंगे हाई स्कूल सिक्स टू टेन और नाइन टू टेन में नामांकन दो सौ तक के लिए किस प्रकार से रहेगा। साथियों, जैसे कि एक एक सब्जेक्ट रहेंगे प्रति विषय में और जैसे कि आप देख रहे हैं और परिशिष्ट तीन के अकॉर्डिंग है, परिशिष्ट तीन और परिशिष्ट चार और पाँच हम इस वीडियो में कवर करेंगे। साथियों, जैसे कि गणित में और सभी विषय में एक एक सब्जेक्ट का जो शिक्षक रहेगा, साथ में सातवां जो शिक्षक रहेगा वह प्रयोगशाला शिक्षक रहेगा या फिर प्राथमिक शिक्षक, अगर वह नहीं है तो प्राथमिक शिक्षक विज्ञान, यानी जिनका ग्रेजुएशन हाई स्कूल इंटर में साइंस सब्जेक्ट है तो वह शिक्षक रहेंगे। साथ में यहाँ पर हम बता देना चाह रहे हैं कक्षा छः से दस तक की कक्षाओं हेतु अतिरिक्त नामांकन, अतिरिक्त सेक्शन बनाने एवं न्यूनतम छात्र संख्या पैंतीस से अधिक होने पर होने पर ही जो दो शिक्षक रह सकते हैं। कैसे इसे हम देखते हैं, जैसे कि सिक्स टू टेन विद्यालय में यह जो सुविधा है वह सिक्स टू टेन विद्यालय में है, जिसमें अतिरिक्त आप सेक्शन बना सकते हैं और साथ में एक सब्जेक्ट के दो शिक्षक भी वहाँ पर रह सकते हैं। तो अतिरिक्त वर्ग, जैसे अतिरिक्त कक्षा वर्ग होने पर ही एक गणित का पद स्वीकृत होगा। वहीं दूसरा सेक्शन अगर बनाते हैं, दो अतिरिक्त वर्ग होने पर एक जो शिक्षक रहेगा वह दूसरा पद अंग्रेजी का स्वीकृत हो जाएगा। तो पहला गणित का स्वीकृत होगा, दूसरा अंग्रेजी का होगा और तीन अतिरिक्त वर्ग होने पर तीसरा पद रसायन विज्ञान का होगा, जो कि रसायन से रिलेटेड होगा और साथ में माध्यमिक शिक्षक ही रहेंगे। और साथ में चौथा जो पद रहेगा, यदि चार सेक्शन बनते हैं तो चौथा हिंदी का पद स्वीकृत हो जाएगा और पांच अतिरिक्त वर्ग यानी पांच सेक्शन बनते हैं तो वहाँ पर पांचवा पद सामाजिक विज्ञान का रहेगा, जो कि भूगोल या अर्थशास्त्र जिनका होना कंपलसरी है जो कि और ग्रेजुएशन में, और अतिरिक्त वर्ग होने पर छठवां अतिरिक्त वर्ग अगर सेक्शन बनता है तो उस पर छठवां पद संस्कृत का या उर्दू यथा स्थिति जो भी हो तो उसमें से स्वीकृत हो सकते हैं माध्यमिक शिक्षा के। तो इस प्रकार से पदों की संख्या बढ़ जाएगी। अब यहाँ पर हम बता देना चाह रहे हैं, हमारे बहुत सारे शिक्षक साथियों के प्रश्न भी आ रहे थे कि इसमें किस प्रकार से मतलब अतिरिक्त सेक्शन, मान लीजिए अगर साठ छात्र हैं किसी भी विद्यालय में तो वह तीस तीस के दो सेक्शन बना सकते हैं। तो ये ऐसा नहीं है छात्रों, एक सेक्शन में अधिकतम चालीस छात्र जो कि नई शिक्षा नीति के तहत है तो चालीस छात्र रहेंगे और फिर एक सेशन कहलाएगा, फिर दूसरा बैठक व्यवस्था के लिए है, फिर उसके बाद दूसरा जो सेक्शन बनेगा ये चालीस छात्रों के अलावा जो अगला सेक्शन बनेगा तो वो इससे अधिक छात्र और हों और उसमें भी कम से कम पैंतीस छात्र होना चाहिए, यानी एक कक्षा में कम से कम पचहत्तर छात्र होंगे तो इस प्रकार से वहाँ पर एक पद स्वीकृत हो जाएगा गणित का एक्स्ट्रा पद। अब देखा जाए तो जैसे कि दूसरा मान लीजिए किसी विद्यालय में छठवीं में एक अतिरिक्त सेक्शन जो बनाया गया, इसी प्रकार से सातवीं में भी एक अतिरिक्त सेक्शन बना दिया गया जिस स्कूल में, तो वहाँ पर दूसरा पद स्वीकृत हो जाएगा। आठवीं में बना दिया तो तीसरा पद स्वीकृत हो जाएगा, नौवीं में बना दिया गया तो चौथा पद स्वीकृत हो जाएगा, टेंथ में बना दिया तो पांचवा पद, और भी अगर किसी इन पाँचों कक्षाओं में एक तीसरा और सेक्शन बनाते हैं यानी छठवां सेक्शन बनाते हैं तो छठवां पद स्वीकृत हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये पद स्वीकृत होंगे और इसमें छात्र संख्या का विशेष ध्यान रखा गया कि एक सेक्शन के लिए जो छात्र संख्या है वो कम से कम चालीस बच्चे होना चाहिए। और फिर इसके अलावा एक कमरे में बैठने के अलावा अगर दूसरे कमरे में भी आप छात्रों को बैठा रहे हैं, दूसरा सेक्शन क्रिएट कर रहे हैं, तो वहाँ पर भी इतने छात्र होना चाहिए, कम से कम पैंतीस छात्र होना चाहिए। तो ये इस प्रकार से सेक्शन का डिवाइडेशन हो जाएगा। चलिए हम आगे देखते हैं, जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं वन टू टेन का, तो वन टू टेन में भी और सिक्स टू टेन और नाइन टू टेन में शिक्षकों की जो संख्या कक्षा एक से पाँच में रहेगी वो दो रहेगी और सिक्स टू टेन तो हालांकि नहीं है। और जो माध्यमिक शिक्षक की जो संख्या रहेगी सिक्स टू टेन हेतु छः छात्र रहेंगे, छः से दस में भी छः छात्र रहेंगे। नामांकन के आधार पर परिशिष्ट तीन के अकॉर्डिंग रहेगा, जैसे कि हमने बताया है सिक्स टू टेन में और नाइन टू टेन में भी इसी प्रकार से रहेंगे और वन टू टेन में भी यही प्रणाली रहेगी। तो ये इस प्रकार से वन टू टेन की पद संरचना है ये विद्यालय। और साथ में यहाँ पर देखते हैं वन टू टेन में चार सौ पंद्रह से अधिक नामांकन वाले विद्यालयों में प्राथमिक शिक्षक खेल का एक पद स्वीकृत किया जाएगा। तो प्राथमिक शिक्षा का एक पद और स्वीकृत किया जाएगा आ, खेल का, जो कि 415 से अधिक छात्र संख्या है, तो ऐसे हाई स्कूल में किया जाएगा।
वह सिक्स टू टेन हो या वन टू टेन हो या फिर नाइन टू टेन, ऐसा कोई विद्यालय है तो उसमें खेल शिक्षक का एक पद और स्वीकृत हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं परिशिष्ट पाँच में क्या दिया है। जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं हायर सेकेंडरी विद्यालय नाइन टू ट्वेल्व में विद्यालय की पद संरचना किस प्रकार से रहेगी। तो साथियों ये नवीन पद संरचना है, इसी के आधार पर ही अब नियुक्तियाँ, अतिशेष, ट्रांसफर और जो पद स्वीकृत होंगे वो इसी आधार पर किए जाएंगे। और चलिए देखते हैं यहाँ पर जैसे कि भाषा से तीन शिक्षक एक हायर सेकेंडरी विद्यालय में रहेंगे जो कि व्याख्याता और उच्च माध्यमिक हो सकते हैं। जैसे कि हिंदी का एक शिक्षक रहेगा, अंग्रेजी का एक शिक्षक, संस्कृत का एक शिक्षक रहेगा। अब चलिए देखते हैं विज्ञान विषय से रहेंगे भौतिक विज्ञान विषय में साइंस वाले जो टीचर आएंगे वो भौतिक शास्त्र के रहेंगे, पहला पद होगा, दूसरा रसायन का, तीसरा जीव विज्ञान का, चौथा पद रहेगा गणित का। ये सभी स्कूलों में जो हायर सेकेंडरी स्कूल है ये इस प्रकार से चार शिक्षक साइंस के रहेंगे, तीन जो भाषा के रहेंगे। इस प्रकार से टोटल चौदह सात जो शिक्षक हुए व्याख्याता और उच्च माध्यमिक शिक्षक ही रहेंगे, माध्यमिक शिक्षक हायर सेकेंडरी विद्यालय में अब नहीं रहेंगे। कला से इतिहास, कला में देखें तो इतिहास, राजनीति शास्त्र और भूगोल, भूगोल या फिर अर्थशास्त्र का हो सकता है, तो तीन कला से रहेंगे। इस प्रकार से दस शिक्षक होगा हायर सेकेंडरी विद्यालय में। अब यहाँ पर दस शिक्षक तो हायर सेकेंडरी विद्यालय में रहेंगे ही, इसके अलावा अतिरिक्त संख्याएं में अगर है तो वाणिज्य संख्या है तो एक पद और स्वीकृत होगा अतिरिक्त संख्या। तो इस प्रकार से जो नाइन टू ट्वेल्व विद्यालय है उनमें पद संरचना रहेगी। इसकी तहत हम देखते हैं कृषि संख्या है तो एक पद और स्वीकृत होगा और गृह विज्ञान यदि संख्या चल रही है तो एक पद उसका रहेगा। और साथ में जो नाइन टू ट्वेल्व जो स्कूल है उसमें तीन जो शिक्षक रहेंगे वो प्राथमिक शिक्षक रहेंगे प्रयोगशाला के। तो इस प्रकार से यह पद संरचना नवीन पद संरचना है जिसके तहत हायर सेकेंडरी विद्यालय में भी प्राथमिक शिक्षक रहेंगे और साथ में वन टू टेन जो विद्यालय है या सिक्स टू टेन है या नाइन टू टेन है, इनमें भी प्राथमिक शिक्षकों की पदस्थापना की गई है। अब साथियों कुछ प्रावधान ये है तो इस प्रकार से इन्हें भी हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। अब देखते हैं वन टू ट्वेल्व और सिक्स टू ट्वेल्व में पद संरचना किस प्रकार से रहेगी। तो साथियों वन टू ट्वेल्व विद्यालय तो उसमें दो प्राथमिक शिक्षक रहेंगे और जैसे कि अन्य जो सिक्स टू टेन हेतु छः माध्यमिक शिक्षक की नियुक्ति की जाएगी और इलेवन ट्वेल्थ के लिए जो रहेगा वह उपरोक्त अनुसार संकाय के आधार पर ही पद संरचना रहेगी, जो ऊपर हमने बताया है उस प्रकार से संकाय के आधार पर वन टू ट्वेल्व तथा नाइन टू ट्वेल्व के समस्त विद्यालय में प्राथमिक खेल का एक पद स्वीकृत किया जाएगा। तो साथियों वन टू ट्वेल्व और सिक्स टू ट्वेल्व के सभी विद्यालय जितने भी है उसमें प्राथमिक शिक्षक का एक पद स्वीकृत किया जाएगा जो कि प्राथमिक शिक्षा खेल का रहेगा। इसी प्रकार से 415 से ऊपर छात्र संख्या पर समस्त हाई स्कूलों में भी एक खेल शिक्षक का पद नियुक्त किया जाएगा। तो इस प्रकार से साथियों प्राथमिक शिक्षा की भी नियुक्ति हो रही है हाई स्कूल में और हायर सेकेंडरी विद्यालय में। तो ये नवीन पद संरचना है एकीकृत विद्यालय की। और इसी प्रकार की इन्फॉर्मेटिव जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसके पार्ट वन और पार्ट टू भी हम वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे देंगे यदि आपने प्रारंभिक नहीं देखे हैं माध्यमिक विद्यालय और प्राथमिक विद्यालय एकीकृत की किस प्रकार से संरचना है। तो साथियों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय मध्य प्रदेश।